आईने हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम पहले बात करने वाले हैं Safran को लेकर आई एक बड़ी रिपोर्ट के बारे में। आप सब जानते हैं कि Safran इस समय भारत में अपने कदम जमा रहा है और एक के बाद एक जो एडवांस ऑफर है भारत को उसको उसके द्वारा दिए जा रहे हैं, फिर चाहे वो AMCA इंजन से संबंधित हो, फिर चाहे वो राफेल से संबंधित हो या फिर Tejas MK2 से संबंधित हो। और इस समय French aerospace giant Safran की तरफ से एक ऐसी स्टेटमेंट दी गई है जो कि भारत के Tejas MK2 program को लेकर बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है। फ्रेंच इंजन मैन्युफैक्चरर Safran ने कहा कि वो दो एक सौ दस किलोटन का इंजन भारत में बना रहे हैं जो कि मुख्यतः advance medium combat aircraft program के लिए है। उसके पीछे का उद्देश्य इस इंजन को सिर्फ AMCA में इंटीग्रेट करना ही नहीं है, बल्कि भारत का जो नेक्स्ट जनरेशन Tejas aircraft होने वाला है इसमें भी ये इंजन जो है वो इंटीग्रेट किए जा सकते हैं या इक्विप किए जा सकते हैं। और Safran इस चीज़ को बाकायदा सुनिश्चित भी कर रहा है। उन्होंने कहा कि भारतीय वायुसेना इस समय F-414 engine के साथ जा रही है Tejas MK2 program के लिए, जो तत्काल तौर पर एक बेस्ट ऑप्शन है Tejas program के लिए। लेकिन अगर भारत चाहेगा तो आने वाले निकट भविष्य में जो 110 किलोटन के इंजन है इनको भी भारतीय वायुसेना के लिए अवेलेबल कर दिया जाएगा और ये भारतीय वायुसेना के ऊपर होगा कि वो अपने Tejas MK2 program में इनको इंटीग्रेट करना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि इस समय भारत का जो डिस्कशन है वो जनरल इलेक्ट्रिक के साथ चल रहा है F-414 engine को लेकर, जहां पर लोकल मैन्युफैक्चरिंग को सुनिश्चित किया जाएगा और ये इंजन भारत को 80% ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर यह है कि Safran का कहना है कि हम जो इंजन बना रहे हैं मुख्यतः इसका इस्तेमाल सिर्फ भारत अपने AMCA में नहीं कर पाएगा, बल्कि आने वाले भविष्य में अगर भारत चाहे तो AMCA से हट के जो राफेल फाइटर्स है उनमें भी इनको इक्विप कर पाएगा। और अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो एक टारगेट रखा गया है जो है 2033 से 34 का, और इसी टारगेट को ध्यान में रख करके इंजन प्रोडक्शन को शुरू किया जाएगा। सबसे खास बात तो यहाँ पर यह होने वाली है कि अगर हम Tejas MK2 platform की बात करें तो कल की वीडियो में हमने आपसे कहा था कि Tejas MK2 जो एयरक्राफ्ट है हमारा, ये इस समय असेंबली लाइन में है और इसका जो कॉकपिट का एक डेमोन्स्ट्रेटर है वो हमारे सामने बेसिकली अराउंड 2025 में रखा जाएगा। और जो फुल स्केल प्रोटोटाइप है यानी वर्किंग प्रोटोटाइप जो है यह हमें 2025 के मध्य तक रोल आउट होता दिखाई पड़ेगा। और अगर हम भारतीय वायुसेना प्रमुख की बात माने तो उनका अनुमान है कि 2029 से 30 के बीच में ये जो एयरक्राफ्ट है ये प्रोडक्शन में उतर जाएगा। इनिशियल जो वेरिएंट आएंगे हमारे Tejas MK2 के, ये हमारे जो जनरल, जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन है जो कि F-414 है, इनके साथ पावर्ड होकर आएंगे। लेकिन आने वाले भविष्य में भारत चाहे तो एज एन अपग्रेड यहाँ पर AMCA इंजन को इस्तेमाल कर सकता है। उसके पीछे के कॉन्फिडेंस की वजह है Tejas MK2 में यूज की गई जो एक मॉडुलर इंजन बे है, वो मॉडुलर इंजन बे का बेनिफिट ये है कि भारत अपनी ज़रूरत के हिसाब से कस्टमाइजेशन करके जो नया इंजन है उसको इक्विप कर सकता है।
इंडियन एयरफोर्स का इनिशियल प्लान होगा 120 तेजस मार्क टू को खरीदना और ये भारतीय वायुसेना के द्वारा लगभग कंफर्म भी हो चुका है। लेकिन ये नंबर्स आगे चल के 200 को पार करेंगे, इसकी संभावनाएं भी काफी ज्यादा प्रबल हैं और ऐसा माना जा रहा है कि आगे के जो लेटर वेरिएंट्स होंगे वो स्वदेशी इंजन से ही पावर होकर आएंगे, क्योंकि भारत एक चीज अच्छे से सीख चुका है कि जो इंपोर्टेड टेक्नोलॉजी है आप उसमें बहुत डिपेंडेंसी नहीं दिखा सकते। और भारत इस समय परेशान ही है क्योंकि जिस प्रकार जनरल इलेक्ट्रिक का रवैया F-404 को लेकर रहा है, अभी भी डिफेंस एक्सपर्ट्स के बीच में चिंताएं इस चीज को लेकर है कि क्या जनरल इलेक्ट्रिक अपने कमिटमेंट पे बना रहेगा जो कि F-414 को लेकर के है, और अगर वहां पर कोई डिले हुई तो पूरा का पूरा जो प्रोग्राम है ये डिले को फेस कर सकता है। तो ये चीजें भविष्य में ना हो इसका ध्यान रखा गया है और जो Safran का ऑफर है इसको भारत के द्वारा सीरियसली कंसीडर भी किया जाएगा और एक्सपर्ट्स इसे एक अच्छे ऑप्शन के तौर पर भी देख रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि जब स्वदेशी इंजन बन के तैयार हो जाएगा तो ये हमारे ऊपर है हम किस किस प्लेटफॉर्म में उसका इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे में जनरल इलेक्ट्रिक का जो इंजन है उसको रिप्लेस भी किया जा सकता है। दरअसल आने वाले भविष्य की बात करें तो हमारे पास दो ऐसे इंजन होंगे ऑप्शन के तौर पर जिनका यूज हम चाहे जैसे कर सकते हैं। एक हो गया हमारा इंडिजिनस 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट क्लास का इंजन। और अगर भारतीय वायुसेना एक हाई थ्रस्ट इंजन पे नहीं जाना चाहती है तो भारतीय वायुसेना के पास अगले एक दशक के अंतर्गत ही कावेरी 2.0 के भी ऑप्शन होंगे, जिसको लेकर GTRE कॉन्फिडेंट है कि वो कावेरी 2.0 को एक दशक में बना के रख सकती है। और अगर हम पावर फिगर्स की बात करें तो पावर फिगर 90 से लेकर के 99 किलोन्यूटन के बीच में होने वाले हैं और ये पावर फिगर भी तेजस मार्क टू की रिक्वायरमेंट को देखते हुए ठीक माने जा रहे हैं। और अगर ऐसा हुआ तो फिर भारत के पास यहाँ पर दो इंजन का जो ऑप्शन है वो उपलब्ध होगा और ये भारत के ऊपर रहेगा कि भारत कौन सा इंजन इस्तेमाल करना चाहता है। खैर Safran की बात अगर हम कर ही रहे हैं तो आपको हमने पहले भी बताया कि Safran इस समय तकरीबन दो तीन बड़े प्रस्ताव लेकर सामने चल रहा है, जहां पर MRFA से जुड़ा भी एक प्रस्ताव है कि अगर MRFA के अंतर्गत राफेल सेलेक्ट किए गए तो जो उनमें इस्तेमाल किए जाने वाले M88 engine है ये भी भारत में ही बनाए जाएंगे और आने वाले भविष्य में जो भी रिक्वायरमेंट होगी वो इन्हीं इंजन के थ्रू या मेड इन India इंजन के थ्रू पूरी करने का प्रयास किया जाएगा। तो भारत के पास इस समय बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अब ये भारतीय वायुसेना और भारत की अथॉरिटी सेलेक्ट करेंगी कि हमें किस ऑफर के साथ आगे बढ़ना है। हमारी अगली बड़ी अपडेट फ्रांस को लेकर आ रही है। दोस्तों आप सबको पता है कि फ्रांस और भारत के बीच में जो सैन्य संबंध है वो आज के नहीं है और भारत के बहुत सारे एयरक्राफ्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम रहे हैं जहां पर फ्रांस ने पार्टिसिपेट भी किया है और उसमें फ्रेंच कंपनीज का योगदान भी काफी ज्यादा रहा है। लेकिन इसी बीच फ्रांस ने भारत से एक रिक्वेस्ट करी है और ये रिक्वेस्ट काफी गंभीर है। दरअसल फ्रांस को इस बात का डर है कि जो एवियोनिक सिस्टम भारत को एक्सपोर्ट करते हैं या जो कंपनियां एक्सपोर्ट चेन का हिस्सा हैं, कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली उनकी मदद से जो इस कंपोनेंट्स हैं ये रशिया तक पहुंच रहे हैं और रशिया उनका इस्तेमाल अपने S U thirty S M family में कर रही है और लगातार वो इस चीज़ को लेकर चिंतित रहे हैं। फ्रांस की तरफ से एक फॉर्मल रिक्वेस्ट भारत को भेजी गई है कि भारत जो सप्लाई होती है फ्रेंच मैन्युफैक्चर्ड, जो खासकर अगर हम बात करें मल्टी फंक्शनल डिस्प्लेस की, नेविगेशन सिस्टम की, हेड्स अप डिस्प्ले की, तो इसके एक्सपोर्ट को मॉनिटर करे और इस चीज़ का ध्यान रखे कि किसी भी प्रकार से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये जो सिस्टम है ये रशिया तक ना पहुंचने पाए। दरअसल ये रिक्वेस्ट ऐसे समय पर आई है जब हाल ही में एक रिपोर्ट सरफेस हुई है कजाकिस्तान को लेकर के, जहां पर बताया जा रहा है कि कजाकिस्तान बेस्ड एक कंपनी है जो कि इंटरनेशनल सैंक्शन को बाईपास कर रही है रशिया के साथ कोलैबोरेट करके, और वो क्रिटिकल एवियोनिक सिस्टम जो कि सू थर्टी एस एम फाइटर्स में इस्तेमाल किए जाते हैं, जो कि फ्रेंच ओरिजिन के हैं, उनको रिपेयर भी कर रही है और अपग्रेड करने के रास्ते भी तलाश रही है। अगर हम S U thirty S M fighter jets की बात करें तो ये सू थर्टी एम के आई का एक डेरिवेट है जो कि बेसिकली कस्टमाइज किए गए हैं यूजर्स के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। सुखोई थर्टी एम के आई जो कि भारतीय वायुसेना की बैकबोन है, और इसके अलावा जो एस एम फाइटर्स हैं ये तमाम देश जिसमें रशिया, कजाकिस्तान, बेलारूस और अर्मेनिया शामिल है, इनके द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। और बहुत सारे क्रिटिकल कंपोनेंट्स जो है इन एयरक्राफ्ट में ये फ्रेंच ओरिजिन के हैं, जिसमें एवियोनिक सिस्टम शामिल है और दूसरी चीज़ें हैं जिसमें मल्टी फंक्शनल डिस्प्लेज, नेविगेशन या टारगेटिंग सिस्टम भी शामिल है। अब अगर Sukhoi thirty M K I development program की बात करें तो फ्रेंच मैन्युफैक्चर जो एवियोनिक्स है इनका इस्तेमाल किया जाता रहा है, जो कि एयरक्राफ्ट की ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को काफ़ी इन्हेंस करते हैं। लेकिन फ्रांस को इस बात का डर है कि यही जो कंपोनेंट्स है ये इनडायरेक्टली किसी भी प्रकार से रशिया तक पहुंच रहे हैं और रशिया उनका इस्तेमाल भी कर रहा है, और इसी को लेकर भारत के साथ जो रिक्वेस्ट है ये फ्रांस ने करी है। खैर भारत ने अभी इसको रिस्पॉन्ड नहीं किया है और अभी हमें इंतजार है कि भारत इसका क्या जवाब देता है। और ये पहली बार नहीं हुआ है जब ये इस प्रकार के जो पार्ट्स हैं ये इनडायरेक्टली रशिया तक पहुंचे हो, और भी दूसरी कंपनियां हैं जिन्होंने इस चीज़ पर चिंता व्यक्त करी है और भारत भी इस चीज़ को फिगर आउट कर रहा है कि आखिरकार कैसे जो ये पार्ट्स हैं ये रशिया तक पहुंच रहे हैं और कौन इनको एक्सपोर्ट कर रहा है। तो भारत भी इस मामले की जांच पड़ताल कर रहा है और भारत की तरफ से बहुत जल्दी जो जवाब है ये फ्रांस को दिया जाएगा। अगर हम एस यू थर्टी की बात करें तो भारत इस समय जितने भी विदेशी ओरिजिन के फाइटर्स हैं, सॉरी कंपोनेंट्स हैं, इनको सुपर सुखोई प्रोग्राम के अंतर्गत रिप्लेस करने की कोशिश कर रहा है और आने वाले भविष्य में हमें जो इंडिजिनस कंपोनेंट के साथ ये एयरक्राफ्ट हैं ये देखने को मिलने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।